दोस्तों आज के इस tutorial में हम discuss करेंगे कैसे हम अपने system में drivers को install कर सकते हैं अगर आपके drivers सही तरह से update नहीं हो रहे हैं मुझे काफी दोस्तों के comments आते हैं कि आपने जो वीडियो बनाई है वो fake है तो इसका मैं आपको solution बताने वाला हूँ सबसे पहले आपने start के button पर apply करना है search में आना है और यहाँ पर आने के बाद simple आपने यहाँ पर आपने टाइप करना है services.msc तो जैसे हम services.msc टाइप करेंगे और हमने क्या करना है simple enter के button पर press करना है यह services के icon के उपर apply करना है तो इसका जो box है हमारे पास कुछ इस तरह से appear होगा तो यहाँ पर हमें चंद second wait करना पड़ेगा तो जैसे services का box हमारे पास appear होगा तो हम यहाँ पर चंद setting करेंगे आपने यह simple setting कर लेनी है तो आप यह जो fake कहते हैं, video fake है तो आप यह दुबारा नहीं कहेंगे क्योंकि आपके जितने भी driver है जो कि आपकी Microsoft Windows में है वो सही तरह से install हो जाएंगे update हो जाएंगे और download भी होंगे तो सबसे पहले हमने क्या करना है एक किसी भी file के उपर click करना है W का button press करना है तो जैसे हम W का button press करते जाएंगे तो हमने यहाँ पर find करना है Windows Update तो Windows Update जैसे हम find कर लेंगे हमने इसके उपर double click करना है तो यहाँ पर हम देख सकते है Windows Update इसके उपर click करना है तो यह mini box हमारे पास कुछ इस तरह से appear होगा, manual को हमने shift करना है automatic पर तो जैसे हम automatic पर select करेंगे इसको यानि कि इसकी जो startup type है apply करेंगे, ok करेंगे तो जैसे हम ok के button पर apply कर लेते हैं इसके बाद हमने इस box को close करना है my computer के उपर right click करना है जैसे हम इसके उपर right click करेंगे और properties पर apply करेंगे तो हमारे पास setting का जो box है कुछ इस तरह से appear होगा यहाँ पर हमने चंद second wait करना है और यहाँ पर find करना है right side पर device manager इसके उपर apply करना है जैसे हम इसके उपर apply करेंगे इस box को close करेंगे तो device manager का जो box है हमारे पास illuminate या appear हो जाएगा यहाँ पर हमारे पास तमाम जितने भी हमारे system से related driver है उनको हम select कर सकते है यहाँ पर अगर देखें तो display driver है network driver है और sound driver है याँ यहाँ पर जितनी भी हमारे पास list है यह तमाम drivers की list है इन तमाम को हम update कर सकते है method same है आपने network driver को करना है update करना है याँनिकर right click करना है update करना है simple method है search automatic के उपर आपने apply करना है लेकिन इसके लिए जो शरत है वो यह है कि आपने services.msc में जाके windows को automatic पर select करना है तो जैसी आप automatic पर select करेंगे तमाम process या तमाम drivers आपके system में install हो जाएंगे तो जैसी ये तमाम driver install हो जाएंगे आपने simple काम करना है आपने system को restart करना है ताके तमाम जतनी भी information है वो update हो सके